दोस्तों ये है मेरे पास Samsung Galaxy S21 FE 5G। इस वाले फ़ोन को मैं काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ, लगभग मुझे यूज़ करते हुए डेढ़ साल से ऊपर हो गया। इसकी परफॉर्मेंस किसी भी फ्लैगशिप फ़ोन से कम नहीं है। इनफैक्ट मैंने इसको आईफोन 13 प्रो से भी मैंने इसको कंपेयर किया था। जी हाँ दोस्तों, मेरे पास वाला ही फ़ोन है। तो मैंने ये चीज़ देखी कि अगर आपके पास आईफोन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ Samsung S21 FE है, तो फिर आपका पूरा का पूरा आपका काम चल जाएगा। लेकिन अगर यहाँ पे Motorola Edge 50 Pro 5G की बात करें तो ये फ़ोन यहाँ पे हाल ही में हमको देखने को मिला है। इस फोन में जो फीचर्स है, मतलब प्राइस के हिसाब से जो फीचर्स है वो किलर है, क्योंकि यहाँ पे फ्लैगशिप फीचर्स यहाँ पे डाल दिए गए हैं। इसके बाद अगर यहाँ पे कलर्स ऑप्शंस की बात की जाए तो फिर आपको सैमसंग में थोड़े से ज़्यादा मिल जाते हैं, लेकिन आपको कलर्स ऑप्शन दोनों ही फोन्स में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलते हैं। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें फिजिकल ओवरव्यू की, तो यहाँ पे जो बिल्ड क्वालिटी वो कहीं ना कहीं मोटोरोला की थोड़ी सी बेटर है, क्योंकि यहाँ पे जो इसका लेवेंडर एक और जो इसका ब्लैक वाला कलर है उसमें आपको लेदर बैग मिल जाता है मैट फिनिश के साथ में। लेकिन जो मोटोरोला का जो एक व्हाइट कलर है वो यहाँ पे प्लास्टिक की बिल्ड क्वालिटी के साथ में आता है। तो इस बात का आप लोग यहाँ पे ध्यान रखिएगा। सैमसंग में आपको सभी कलर्स ऑप्शंस में आपको प्लास्टिक की बिल्ड क्वालिटी मिलती है और यहाँ पे मैट फिनिश आपको देखने मिल जाएगी। इसके बाद आपको दोनों ही फोन्स में कर्व एजेस मिल जाते हैं, मेटल के फ्रेम देखने मिल जाएंगे। तो यहाँ पे काम अच्छा किया गया है। दोनों ही फोन्स में आपको ट्रिपल यानी कि तीन कैमरे का आपको यहाँ पे सेटअप देखने को मिलता है। बटन लेआउट डिजाइन में काफी लेटेस्ट यहाँ पे डिजाइन लग रहा है। तो यहाँ पे लुक एंड डिजाइन के मामले में दोनों ही फोन काफी सही है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें थिकनेस और वेट की, यानी कि फॉर्म फैक्टर की, तो फिर यहाँ पे जो फॉर्म फैक्टर है वो Samsung S21 FE का काफी ज्यादा बढ़िया है। ये फोन मैं यहाँ पे काफी दिनों से यूज कर रहा हूँ। ये फोन काफी पतला है, काफी हल्का है, इसका इन हैंड फील काफी सही आता है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें इन द बॉक्स कंटेंट की, तो फिर आपको मोटोरोला में सभी कंटेंट आपको देखने को मिल जाता है, बैक कवर मिल जाता है और एक अच्छी क्वालिटी का आपको यहाँ पे बैक केस देखने को मिलता है जो कि मतलब पीला नहीं पड़ेगा। बाकी चार्जर में एक यहाँ पे ग्लिच है, जैसे कि अगर आप लोग आठ जीबी रैम वाला जो वेरिएंट है अगर आप लोग इसको बाय करेंगे तो फिर आपको सिक्सटी एट वॉट का चार्जर मिलता है इन द बॉक्स में, और बारह जीबी रैम वाला अगर आप लोग यहाँ पे परचेस करेंगे तो फिर आपको वन ट्वेंटी फाइव वॉट का चार्जर आपको इन द बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी ईयरफोन्स नहीं मिलते, स्क्रीन गार्ड आपको प्री अप्लाई मिल जाएगा। सैमसंग की बात करें तो फिर आपको बैक कवर चार्जर सब कुछ भी देखने को, देखने को नहीं मिलेगा। ये जो आप लोग पच्चीस वॉट का चार्जर देख पा रहे हैं ये सैमसंग का है, मैंने इसको अलग से बाय किया था, थोड़ा सा महंगा आता है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें बैटरी बैकअप चार्जिंग की, तो फिर आपको ऑन पेपर लग रहा होगा कि दोनों ही फोन्स में आपको पैंतालीस एम एच की बैटरी मिलती है, लेकिन जो मेरा वाला जो S21 FE है ये आ, मतलब क्वालकॉम वाला नहीं है, ये एक्सिनॉस वाला वेरिएंट है। तो फिर यहाँ पे नॉर्मल यूज में भी मुझे ये फोन दिन में दो बार चार्ज करना पड़ता है। बाकी अगर यहाँ पे हैवी यूज हो तो फिर ये फोन मुझे दिन में तीन बार भी यहाँ पे चार्ज करना पड़ सकता है, अगर यहाँ पे मैं इसमें वीडियो एडिटिंग या तो गेमिंग कर देता हूँ। लेकिन यहाँ पे मोटोरोला के साथ में क्या है कि आपको पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी तो मिलती है, लेकिन यहाँ पे जो बैटरी बैकअप है आपको नॉर्मल यूज में आपको एक दिन तक ही मिल जाएगा। और यहाँ पे जो अगर आप लोग हैवी यूज करेंगे तो फिर आपको दिन में यहाँ पे वाला फोन भी दो बार चार्ज करना पड़ेगा। बाकी जो चार्जर है उसका तो मैंने आपको यहाँ पे बता ही दिया है। इसके बाद अगर यहाँ पे प्रीमियम फीचर्स की अगर बात की जाए तो फिर दोनों ही फोन्स में आपको wireless charging, reverse wireless charging का सपोर्ट मिल जाता है। लेकिन जो क्वालिटी है जो मतलब मोटोरोला है इसमें आपको 50 वॉट की यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग मिलती है, जबकि यहाँ पे सैमसंग में आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे 15 वॉट की ही मिलेगी। और जो यहाँ पे रिवर्स वायरलेस चार्जिंग है वो भी मोटोरोला की काफी ज्यादा बेटर है। तो फिर यहाँ पे जो बैटरी और चार्जिंग का जो सेटअप है वो डेफिनेटली मोटोरोला का काफी ज्यादा बेटर है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें कैमरास की, तो फिर यहाँ पे ऑन पेपर जो स्पेक्स है मोटोरोला के थोड़े से आपको बेटर लग सकते हैं, क्योंकि 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है OIS के साथ में 30 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा है। यहीं पे भी आपको यहाँ पे मैक्रो लेंस भी देखने को मिल जाएगा। 10 मेगापिक्सल का आपको यहाँ पे टेलीफोटो लेंस मिलता है, अगेन ये भी OIS के साथ में आता है, जिसमें आप लोग यहाँ पे थर्टी एस यहाँ पे जूमिंग कर सकते हैं। सैमसंग की बात करें तो यहाँ पे आपको ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व मेगापिक्सल का मेन अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें आपको यहाँ पे भी मेन कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने मिलेगा। आठ मेगापिक्सल का आपको यहाँ पे टेलीफोटो लेंस मिलता है। अगेन ये भी ओ I S के साथ में आता है। थर्टी एस की आपको यहाँ पे भी जूमिंग मिल जाती है और वीडियो शूट आप लोग दोनों ही फोन से फोर के तक की निकाल पाएंगे। सेल्फी की बात करें तो फिर आपको Motorola में फिफ्टी मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है, सैमसंग में आपको थर्टी टू मेगापिक्सल की मिलेगी, लेकिन यहाँ पे भी आप लोग दोनों ही फोन से वीडियो शूट यहाँ पे फोर के तक की निकाल सकते हैं। तो फिर अब मैं फाइनली आपको Samsung S twenty one F E के कुछ रिजल्ट आपको यहाँ पे शो कर देता हूँ। आप लोग इंडोर के देख लीजिए, आउटडोर के देख लीजिए, इसकी जो डायनेमिक रेंज है, इसका जो यहाँ पे एज जो डिटेक्शन है, शार्पनेस, डिटेल्स और यहाँ पे सभी कुछ आपको काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे जो इसका मेन कैमरा है और जो इसका अल्ट्रा वाइड कैमरा है वहां पे आपको ज्यादा फर्क देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि दोनों ही बारह बारह मेगापिक्सल के हैं और एकदम फ्लैगशिप ग्रेड वाले आपको यहाँ पे कैमरा देखने को मिल जाते हैं। मतलब जो इसका बैक कैमरा का सेटअप है वो एक यहाँ पे फ्लैगशिप ग्रेड वाला आप लोग यहाँ पे मान सकते हैं। बाकी जो इसका टेलीफोटो लेंस है वो सिर्फ और सिर्फ आठ मेगापिक्सल का है। इसकी वजह से आप लोग को यहाँ पे जो बुके शॉट है वो तो अच्छे मिल जाएंगे, मतलब जिसमें बैकग्राउंड ब्लर होता है, लेकिन यहाँ पे जो मतलब अगर आप लोग थर्टी एस यहाँ पे जूम कर देते हैं और फिर आप लोग यहाँ पे फोटोज निकालेंगे तो फोटोज में यहाँ पे डिटेल्स आपको काफी ज्यादा कम देखने को मिलती है। बाकी डायनेमिक रेंज भी अच्छी देखने को नहीं मिलेगी। इसकी सेल्फी भी काफी ज्यादा बढ़िया है, यहाँ पे भी एक्सपोजर बैलेंस और जो यहाँ पे जो डायनेमिक रेंज है सभी कुछ आपको यहाँ पे भी काफी ज्यादा सही देखने को मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे सेल्फी के लिए यहाँ पे मैं एक चीज यहाँ पे कहना चाहूंगा कि बैक कैमरा तो फ्लैगशिप है, लेकिन सेल्फी इसकी फ्लैगशिप नहीं है, क्योंकि मैं आईफोन भी यूज कर चुका हूँ तो यहाँ पे मुझे पता है कि फ्लैगशिप सेल्फी क्या होती है। तो फिर फाइनली बात आती है कि यहाँ पे कैमरे के लिए कौन सा फोन लिया जाए, तो डेफिनेटली आप लोग अभी भी यहाँ पे सैमसंग की ही तरफ जाइए, क्योंकि यहाँ पे Motorola जो है इसके कैमराज इतने ज्यादा अच्छे नहीं हुआ करते थे, लेकिन इस फोन में आपको कैमरा काफी सही मिल जाता है। लेकिन जो फोटोज की क्वालिटी वो आपको Motorola में काफी ज्यादा सही मिल जाएगी, लेकिन वीडियोस की क्वालिटी में अभी भी Motorola कहीं ना कहीं मात खा गया है। सैमसंग इस वाले मामले में भी मतलब ये उसका ओवरऑल जो यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन है, सेटअप है, वो काफी ज्यादा सही मिल जाता है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें डिस्प्ले की, तो फिर आपको जो डिस्प्ले का साइज है Motorola में काफी ज्यादा बड़ा देखने मिल जाएगा, सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस का है। बाकी सैमसंग में आपको सिक्स पॉइंट फोर इंचेस का मिल जाता है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था फॉर्म फैक्टर में कि ये फोन का इन हैंड फील काफी सही आता है, क्योंकि काफी छोटा फोन है, काफी हल्का, काफी पतला फोन है। इसके बाद जो क्वालिटी है डिस्प्ले की वो आपको Motorola में थोड़ी सी बेटर देखने को मिल जाएगी, क्योंकि आपको वन पॉइंट फाइव के वाला आपको यहाँ पे रेजोल्यूशन मिल जाता है, जबकि आपको सैमसंग में आपको यहाँ पे फुल एच डी प्लस वाला ही देखने को मिलेगा। इसके बाद जो लुक एंड डिजाइन है वो भी डेफिनेटली यहाँ पे Motorola का काफी ज्यादा सही रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पे आपको कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है। मतलब कर्व्ड डिस्प्ले का कोई यूज नहीं होता है, लेकिन इसकी वजह से फोन का लुक एंड डिजाइन काफी ज्यादा प्रीमियम हो जाता है। और सैमसंग में आपको फ्लैट डिस्प्ले मिलता है, यहाँ पे भी एक एमोलेड पैनल है। इसके जो कलर्स है वो काफी ज्यादा पंची आते हैं, मतलब एंड्रॉइड में जितने भी फोन्स में एमोलेड पैनल होता है उसमें पंची ही कलर्स आपको देखने मिलेंगे। और जब मैंने आईफोन थर्टीन प्रो से Samsung S twenty one F E को यहाँ पे कंपेयर किया था तो वहां पे मैंने ये देखा कि आईफोन में भी सैमसंग के ही एमोलेड पैनल होते हैं, लेकिन वहां पे ट्यूनिंग थोड़ी सी अलग होती है, वहां पे कलर्स आपको वाइब्रेंट या तो पंची देखने को नहीं मिलेंगे। बाकी प्रोटेक्शन आपको सैमसंग में काफी ज्यादा बेटर मिल जाती है, फ्लैगशिप ग्रेड वाली है। इसके बाद जो स्क्रीन रिफ्रेश रेट है Motorola में आपको वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का मिल जाता है, जो कि बहुत ज्यादा फास्ट है, लेकिन सैमसंग में आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का मिलता है। और यहाँ पे कोई एडेप्टिव स्क्रीन रिफ्रेश रेट आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे जो स्मूथनेस है वो आपको काफी सही मिल जाएगी, कोई भी दिक्कत नहीं आती गेमिंग और स्क्रोलिंग में। बाकी जो ब्राइटनेस है सैमसंग की भी ठीक है ट्वेल्व हंड्रेड निट्स की, लेकिन Motorola में आपको टू थाउजेंड निट्स तक की देखने को मिल जाती है। आउटडोर विजिबिलिटी दोनों ही फोन्स की बहुत ज्यादा बढ़िया है, लेकिन Motorola उस मामले में थोड़ा सा और ज्यादा बेटर रहने वाला है।
इसके बाद आपको दोनों ही फोन्स में H D R ten plus जैसे प्रीमियम फीचर्स मिल जाते हैं, लेकिन जो टेन बीट वाला प्रीमियम फीचर है ये आपको सैमसंग में देखने को नहीं मिलता। तो फिर यहाँ पे जो डिस्प्ले की क्वालिटी वो डेफिनेटली यहाँ पे Motorola की काफी ज्यादा बेटर है, हालांकि सैमसंग की भी काफी सही है, लेकिन यहाँ पे जो प्रोटेक्शन है वो एकदम यहाँ पे फ्लैगशिप ग्रेड वाली आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पे मैं पहले एक बात यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ कि Samsung S twenty one F E के दो वेरिएंट यहाँ पे आए हुए हैं। पहले जो लॉन्च हुआ था वो था Exynos इक्कीस सौ वाला जो कि मेरे पास है, और एक और उसके बाद लॉन्च हुआ था जो कि Qualcomm Snapdragon triple eight वाला है। बाकी कोई फर्क नहीं है दोनों फोन में, एस एफ जो चिपसेट है। इसके बाद यहाँ पे अगर मैं Samsung S twenty one F E की यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे मैंने मतलब वीडियो एडिटिंग बाकी गेमिंग यहाँ पे सब कुछ मैंने इसमें यहाँ पे करी है। फोर की वीडियो एडिटिंग काफी स्मूथली हो जाती है, लेकिन बस ये चिपसेट जो है वो काफी पावरफुल है, लेकिन हीट कर जाती है, तो ये दिक्कत है। लेकिन अगर आप लोग Qualcomm Snapdragon triple eight के साथ में जाएंगे तो डेफिनेटली आपको परफॉर्मेंस यहाँ पे काफी ज्यादा बढ़िया देखने को मिल जाएगी। लेकिन अगर यहाँ पे Motorola की बात करें तो यहाँ पे आपको Qualcomm Snapdragon seven gen three मिल जाती है, फोर एन वाली चिपसेट है, जिसके अंत तो उसको आपको यहाँ पे आठ लाख के ऊपर देखने मिल जाएंगे। तो यहाँ पे जो परफॉर्मेंस है डेफिनेटली आपको काफी सही मिल जाएगी। लेकिन अगर आप लोग सैमसंग में Qualcomm Snapdragon वाले, अ, जो प्रोसेसर उसके साथ में जाएंगे तो डेफिनेटली, अ, उस मामले में वो फोन यहाँ पे Motorola को आराम से यहाँ पे टक्कर दे लेगा। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें, अ, सॉफ्टवेयर की, तो फिर यहाँ पे दोनों ही सॉफ्टवेयर बहुत ज़्यादा बढ़िया एकदम यहाँ पे, अ, जो प्रोफेशनल लुक नहीं होता है वही आपको देंगे, क्योंकि आपको Motorola में यहाँ पे एक, एक नियर टू स्टॉक एंड्रॉइड यहाँ पे सॉफ्टवेयर मिल जाता है जो कि एंड्रॉइड 14 पे है। बाकी सिक्योरिटी के भी पॉइंट ऑफ व्यू से Motorola जो सॉफ्टवेयर वो काफ़ी सही है, क्योंकि आपको यहाँ पे थिंक शील्ड की प्रोटेक्शन, बाकी जो यहाँ पे सिक्योर फोल्डर ये सभी कुछ आपको देखने को मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पे आपको एंड्रॉइड 17 तक की अपडेट्स मिल जाएंगे। लेकिन अगर यहाँ पे सैमसंग की बात करें तो ये फोन को लॉन्च हुए टाइम हो गया है, ये फोन एंड्रॉइड 12 पे लॉन्च हुआ था, लेकिन यहाँ पे आपको एंड्रॉइड 16 तक की अपडेट्स मिलेंगे। तो अपडेट्स के मामले में Motorola आगे निकल जाता है और यहाँ पे भी आपको सिक्योरिटी मिल जाती है, जैसे कि यहाँ पे जो हार्डवेयर लेवल की जो सिक्योरिटी होती है, जैसे कि नॉक सिक्योरिटी है जो आप लोग सिक्योर फोल्डर दे पा रहे हैं। और यहाँ पे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे दोनों ही फोन्स में जो प्रीमियम फीचर्स होते हैं, जैसे कि Motorola में आपको यहाँ पे रेडी फॉर जो फीचर होता है और सैमसंग में जो यहाँ पे सैमसंग का डेक्स होता है, तो ये दोनों जो प्रीमियम फीचर्स होते हैं ये आपको दोनों ही फोन्स में देखने मिल जाते हैं। काफी यूजफुल यहाँ पे फीचर्स है। तो यहाँ पे सॉफ्टवेयर को लेकर दोनों ही फोन ठीक है, लेकिन यहाँ पे अपडेट्स के मामले में Motorola थोड़ा सा आगे निकल जाता है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें कुछ और इंपॉर्टेंट फीचर्स की, तो फिर आपको दोनों में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाएगा। सैमसंग का मैंने यहाँ पे टेस्ट किया, काफी फास्ट काम करता है, एक्यूरेट है, एक बार में खुल जाता है। इसके बाद जो यहाँ पे स्पीकर है आपको यहाँ पे डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं दोनों ही फोन्स में। बाकी I P sixty eight की रेटिंग भी मिल जाएगी दोनों ही फोन्स में, तो ये भी काम काफी अच्छा है, मतलब दोनों फोन वाटरप्रूफ है, एन एफ सी का सपोर्ट मिल जाता है, आई आर ब्लास्टर नहीं है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए इसमें वेरिएंट और रेट की, तो यहाँ पे जो Motorola वाला है इसमें रैम रोम का जो कॉम्बिनेशन है वो इतना अच्छा नहीं रखा गया है। लेकिन यहाँ पे जो Samsung S twenty one F E है ये फोन काफी महंगा लॉन्च हुआ था, इस टाइम आपको आराम से ये Qualcomm Snapdragon triple eight वाला भी जो वेरिएंट है वो भी आपको अंडर थर्टी के देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे जो रैम रोम का जो मतलब L P D D R five और U F S three point one का यहाँ पे स्टोरेज टाइम मिल जाता है, जो कि काफी ज्यादा सही है प्राइस के हिसाब से। इसके बाद अब फाइनली बात हो, आती है मेरे पॉइंट ऑफ व्यू की कि आपको कौन सा फोन बाय करना चाहिए। तो फिर देखिए अभी भी जो सैमसंग वाला फोन है वो काफी सही निकल के आता है, क्योंकि यहाँ पे जो इसका फॉर्म फैक्टर है और जो यहाँ पे ओवरऑल जो यहाँ पे कैमरे का सेटअप है, इसके बाद जो यहाँ पे जो उसकी क्वालिटी मतलब जो ऑप्टिमाइजेशन है वो आपको काफी सही मिल जाएगा। वीडियोस में भी आपको यहाँ पे रिजल्ट काफी ज्यादा बढ़िया देखने मिल जाते हैं, डिस्प्ले भी ठीक है, बाकी सॉफ्टवेयर भी अच्छा है इसका। तो यहाँ पे ओवरऑल यहाँ पे अभी भी ये फोन काफी ज्यादा सही निकल के आता है। बाकी प्रीमियम फीचर जैसे कि आईपी रेटिंग या तो यहाँ पे जो वायरलेस चार्जिंग होती है वो भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगी, तो वहाँ पे आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आने वाली है। लेकिन जो Motorola है इसमें जो कैमरे में जो फोटोज़ है वो तो आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाएंगे, लेकिन वीडियोज़ में ये फ़ोन अभी भी कहीं मतलब थोड़ा बहुत उन्नीस बीस है। तो फिर यहाँ पे सिंपल सा मैं अगर बताऊँ तो कैमरा अगर आपको मेन प्रायोरिटी तो Samsung, अदरवाइज यहाँ पे Motorola काफ़ी सही निकल के आता है। तो I hope कि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गएंगे। तो सब वीडियो को एक लाइक जो कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जो कीजिए अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, टाटा बाय बाय।